स्क्रीन पे एक वीडियो दिखा रहा हूँ Kotak Mahindra Bank की। जब भी आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो इसमें कुछ ना कुछ एरर आ जाता है, तो इसका सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं ये एरर आता क्यों है। तो देखो, जब भी आप Kotak Mahindra Bank के एप्लीकेशन को यूज करते हो और लगातार यूज करने के बाद बीच को आप किसी भी पेज पे छोड़ देते हो और वो एप्लीकेशन 10 से 15 मिनट तक बैकग्राउंड में चल जाता है, तो उसके बाद में आप उस एप्लीकेशन को वापस ओपन करोगे तो आपको वहाँ पे एक एरर दिख जाएगा कि आप इस एप्लीकेशन को पुनः स्टार्ट करें, यानी रीस्टार्ट करें। तो इसमें आपके पास दो तरीके हैं। एक तो आप अपने ऐप को रिफ़्रेश कर लीजिए, इसके अलावा आप ऐप को अनइंस्टॉल कीजिए, उसके बाद में इंस्टॉल कर लीजिए, अब आपके सामने वो परेशानी नहीं आएगी। और दूसरी परेशानी ये आती है, जब भी आप एप्लीकेशन को 10 बजे के बाद में ओपन करते हो तो आपके सामने या तो एप्लीकेशन ओपन नहीं होता है, एप्लीकेशन ओपन होता है तो आप बार-बार लॉग आउट हो जाते हो। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? तो देखो, Kotak Mahindra Bank का मैं पिछले 4 साल से कस्टमर हूँ, मुझे उसकी एक एक चीज़ पता है कि उसका सर्वर कब बिजी रहता है। मैंने ज़्यादातर देखा है रात के वक्त Kotak Mahindra Bank की एप्लीकेशन बिल्कुल भी अच्छे से काम नहीं करती है। तो इसका एक ही सॉल्यूशन है, क्योंकि Kotak Mahindra Bank की इंटरनेट बैंकिंग की सर्विस काफ़ी अच्छी है, तो आप उसका प्रयोग आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा आप Kotak Mahindra Bank की एप्लीकेशन में कुछ भी नहीं कर सकते। तो ये थे वो दो सॉल्यूशन जिनकी मदद से आप Kotak Mahindra Bank की एप्लीकेशन में एरर आने से रोक सकते हो। यदि आपका भी अकाउंट Kotak Mahindra Bank में है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पसंद आ रहा हो तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।